नमस्ते दोस्तों, welcome back. आप लोगों को हमारा चैनल पे स्वागत है। तो आप लोगों को पता होगा करेले में बहुत सारे विटामिन है, जैसे आयरन है, मैग्नीशियम है, पोटेशियम है, विटामिन ए है, विटामिन सी है, एंटीऑक्सीडेंट बहुत सारा है। आप लोगों को पता है कितने सारे विटामिन है हमारे सेहत के लिए तो जरूरी है ना दोस्तों, इसीलिए करेले का मजा लेंगे। आप लोगों ने पहला वाला वीडियो तो देख लिए करेला और आलू का चोखा। आज हमने लाए हैं दूसरा पार्ट, पार्ट टू। आज हम बनाएंगे करेला और आलू का चोखा नंबर टू। आइए दोस्तों, चोखा नंबर टू का मजा लेंगे और सबको खिलाएंगे और खुद भी मजा लेंगे। सेहत के लिए जो फायदेमंद है तो खाना तो पड़ेगा ना। आइए दोस्तों, बनाते हैं और सबको खिलाते हैं और खुद भी खाते हैं, ताकि करेला हमारा सेहत के लिए बहुत फायदेमंद है, इसलिए तो जरूरी है ना दोस्तों। एक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नए नए रेसिपी जानने के लिए। करेला और आलू का चोखा का वीडियो पार्ट वन देखे होंगे, लेकिन आज हमने लाए हैं वीडियो पार्ट टू। आइए दोस्तों पार्ट टू में और इसका मजा लेते हैं। करेले खुद खाएंगे और सबको खिलाएंगे, ताकि सबके एक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नए नए रेसिपी जानने के लिए।
हमने यहाँ पर बॉईल किए हैं एक आलू और दो करेले लिए हैं। हमें ये सबको चोखा बनाना है। चोखा बनाने के लिए हम पहले करेले को कट करके बीच से चेक कर लेते हैं, कहीं कुछ कीटाणु है कि नहीं, चेक कर लेते हैं। चेक कर लिए हैं। अब इस सबको आलू हम आलू का पील ऑफ कर लेते हैं। देखिए इसे ऊपर से छीलेंगे तो आटे टाइम सब निकल जाएगा। कितना इजी है। अब इसको मैश कर लेते हैं। पैन में दो टेबलस्पून ऑयल ले रहे हैं। अब इसमें पंचफोरन वन टेबलस्पून डाल रहे हैं। अब हरी मिर्ची को डाल रहे हैं। हरी मिर्ची हो गया है। अब इसमें कटा हुआ प्याज को डालेंगे। हाफ टेबलस्पून नमक डाल रहे हैं ताकि प्याज जल्दी जल्दी फ्राई हो जाए। हमारा प्याज फ्राई हो गया है। हमारा प्याज फ्राई हो गया है। अब इसमें लहसुन को डालेंगे, कटा हुआ लहसुन को डालेंगे। हम यहाँ पर चार लहसुन लिए हैं। अब ये फ्राई करने के बाद यहाँ पर कटा हुआ टमाटो को डालेंगे। टमाटो भुनने के बाद अब इसमें टमाटो भून लिए अच्छे से। अब वन टेबलस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे।
वन टेबलस्पून गरम मसाला। अब ये सबको मिक्स करके थोड़ा फ्राई करेंगे। अच्छे से हमने यहाँ पर फ्राई कर लिए है। अब इस अब इसमें मैश्ड आलू और मैश्ड करेले को डालेंगे। अब ये सबको मसाला में अच्छे से हमें मिक्स करेंगे ताकि करेला का जो पानी होगा वो सूख जाए, ड्राई ड्राई हो जाए तो अच्छा आएगा टेस्ट। इसलिए हमने ये सबको अच्छे से मिक्स कर लिए। देखिए हमारा चोखा बन गया है। अब इसमें स्वाद के मुताबिक नमक डाल रहे हैं। नमक डाल दिए। अब ये सबको मिक्स कर लेते हैं, थोड़ा फ्राई करेंगे। देखिए दोस्तों हमारा करेला और आलू का चोखा नंबर टू रेडी है। आइए दोस्तों खाते हैं और इसका मज़ा लेते हैं। करेला हमारा सेहत के लिए अच्छा है, खाना तो पड़ेगा ना, हमें जो बहुत सारे डिजीज से बचाता है। आइए दोस्तों मज़ा लेते हैं और हमारा स्वास्थ्य का ख्याल रखते हैं। करेला और आलू का चोखा नंबर वन देखिए, ये रहा हमारा चोखा नंबर टू।
और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नए नए रेसिपी जानने के लिए। Thank you for watching.